इसका मतलब जिसे तुमने धोका देखे कोएं में धक्का दिया थो अब तुम उसके सेवियर बनके दुबारा उसे कोएं से निकालना चाहते है और पुरसे उसकी नजर में हीरो बनना चाहते है तुम्हेरे बाप का नौकर नए जो तुम्हे वर्ण गरो प्तिव तुम्हरे सवालों के जवाब देता किरू। तुम फिराच के साथ क्या कर रही थी, जब समीन पर इलजाम लग रहाए था तब तुम सारी बातों समु कर गईती। जब सारा मलबा समीन पर गिर रहा था तब तो तो तुम नहीं आई आई अब उसके शोर के आई समझ मैं भी उसी घर की बहूं उच इस घर की बहू समीन अद्मा नंबर बोलो अपनी हीरो शिप दुबारा आशिल करना चाहते हो नहीं तो नंबर बोलो हेलो, हेलो, कहां रह गी थी तुम? कब से इंतजार कर लियू हूँ? कितनी दफ़ा कहा है भाई तुम्हें इस तना के लेक्शर्स मत दिया खरो मुझे? जान जलती है मेरी तुम्हारी इस तना की फजूल बातों से? तुम्हारी क्या जान जलती है? माई डार्लिंग, इस दुनिया में हर इंसान को अच्छी और सची बात बहुत बुरी लगती है लेकिन फरेब देने वाली बाते हैं जिससे रंगीन और संगीन खौब देखे जाते हैं वो सबको पसंद होती है अच्छा बस, बस फ्लीज, चब फलसफे मन जाड़ो अगर कोई अच्छी बात नहीं कर सती ना तो अपना मूँ बंद रखो तुम बेरी बात तो सुनो तुम तो अपने फरास के साथ आई हो इस हसाब से तो तो तुम्हें बहुत खुछ नहीं होना चाहिए बहुत खुछ थी नहीं लास मॉमेंट पर उसने समीन का नाम लेके सारे मूट का सत्य अनास करे तो तारीफ की या मुहमबत का इजहार कर रहा था खुछ नहीं किया रहता कि समीन खाना बहुत अच्छा बना लगा तो इसमें इतना बुरा मानने की क्या बात है कभी-कभी तो दिमाग मित्पल काम करना छोड़ जाता है लंबी चौड़ी तमहीद छोड़ो और वो सवाल बताओ और इसका तुम्हें जवाब नहीं मिल पाता तुम जो चाहती है वो होगा कैसे मैं जा तुम यह जाना चाहती हो कि यह सब कैसे होगा हाना बताओ इस ना मुम्किन काम को मुम्किन कैसे करोगी यह करो ही जान की करना क्या है तुम बस यह समझ लो यह कल जब्रा का उल्शावा सवाल है जो हल हो जाएगा तो मेरे दिल को सकून मिल जाएगा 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 यार मैना चलती हूँ बहुत देगरोकर यह अस्वन कॉल्स पे कॉल्स किये जाएगा बस इतना सा मश्रुप कि यह सब होगा और जरूर होगा मैं एक-एक करके उन दोनों को अपने रास्ते से जाएगा अस्वन को भी और समीन को और फिर फराज हो मेरे बीच में कोई रुकाबट में होगी